नमस्कार दोस्तों, GovExamInfo में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, उत्तराखंड ग्राम विकास अधिकारी के लिए ट्रिपल सी कोर्स अनिवार्य कर दिया गया है, आपको पता होगा इसके बारे में। तो ट्रिपल सी कोर्स को लेकर स्टूडेंट्स में काफ़ी सारे डाउट्स रहते हैं, तो इन्हीं डाउट्स को दूर करने के लिए आज ये वीडियो बना रहा हूँ मैं। और इस वीडियो में देखेंगे कि ट्रिपल सी कोर्स कैसे करेंगे, एग्ज़ाम फ़ी क्या है इसके लिए, क्वालिफिकेशंस कितनी है चाहिए इसमें, और एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होता है, बेनिफिट्स क्या हैं इस कोर्स के करने के लिए, सिलेबस क्या है, इससे जुड़ी सारी डिटेल इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो इस वीडियो में बने रहिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए देखते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं कि ये ट्रिपल सी कोर्स क्या होता है। Triple C course, course on computer concept, विभिन्न प्रकार की सरकारी नौकरियों में या फिर प्राइवेट कंपनियों में भी ये कोर्स नाइलिट, जो एक इंस्टीट्यूट है, इस National Institute of Electronics and Information Technology, इसके द्वारा प्राप्त कोर्स सर्टिफिकेट को अनिवार्य कर दिया गया है। इस कोर्स ट्रिपल सी सर्टिफिकेट को बहुत से सरकारी नौकरियों में और साथ ही साथ प्राइवेट कंपनियों ने भी अनिवार्य कर दिया है। और इसमें बहुत से स्टूडेंट के दिमाग में ये उलझन होती है कि वो कौन सा कोर्स करें, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन बहुत हैं। और आपको बता दूं कि नाइलिट ट्रिपल सी होता है एक, और एक होता है D O E A double C triple C course. तो इसी को लेकर उलझन में रहते हैं लोग। तो ये दोनों ही सेम कोर्स हैं, तो आप कोई सा भी कोर्स इसको इसमें कर सकते हैं। कई राज्यों में इस कोर्स को मान्यता दी, दे दी गई है, जैसे कि गुजरात में, महाराष्ट्र में, उत्तर प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में और अब उत्तराखंड में भी इसे मान्यता दे दी गई है। Educational qualification for C C triple C course, तो इसके लिए कोई भी स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है, बस वो होना चाहिए टेंथ पास। टेंथ पास कोई भी स्टूडेंट इस कोर्स के लिए अप्लाई कर सकता है। एग्ज़ाम फ़ी की बात करें तो ट्रिपल सी कोर्स के लिए आपको पाँच सौ नब्बे रुपये देने पड़ेंगे एग्ज़ाम फ़ी के तौर पर, जिसमें कि पाँच सौ रुपये तो फीस होती है और नाइन्टी रुपीज़ टैक्स के रूप में भी लिया जाता है। अब बात करते हैं triple C course examination time की, तो आपको बता दूं कि ये हर महीने के पहले सैटरडे तक आयोजित हो जाता है। Duration of triple C course, यानी कि इस कोर्स के लिए जो समयावधि है वो अस्सी घंटे की दी जाती है। इसके बाद how to do triple C course, triple C course कैसे करें, तो जो ट्रिपल सी कोर्स आप दो तरह से कर सकते हैं। पहला है इसमें ऐसे इंस्टीट्यूट जो कि ट्रिपल सी पाठ्यक्रम चलाने के लिए नाइलिट द्वारा विशेष रूप से प्राधिकृत होते हैं। जो नाइलिट इंस्टीट्यूट है जो इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाता है उसके द्वारा प्राधिकृत होता है जो, जो भी इंस्टीट्यूट, उसके द्वारा आप ये कोर्स कर सकते हैं। और एक तरीका ये है कि आप स्वयं तैयारी करिए इसकी और अपने घर पर ऑनलाइन परीक्षा दें। इसके लिए आपको ट्रिपल सी की वेबसाइट पर जाना होगा और triple C course online register करना होगा।
और खुद पढ़कर कोर्स का ऑनलाइन एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो ये दो तरीके हैं, एक तो आप इंस्टीट्यूट में जा सकते हैं और दूसरा तरीका खुद इसकी तैयारी करके ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं ट्रिपल सी कोर्स के लिए और खुद पढ़ के इसका ऑनलाइन एग्ज़ाम भी दे सकते हैं। ट्रिपल सी course syllabus, अगर आपको कंप्यूटर की जानकारी बिल्कुल कम है तो सबसे पहले आपको पाठ्यक्रम यानी कि जो सिलेबस होता है उसके मुताबिक मुताबिक आपको तैयारी करनी चाहिए और ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो ट्रिपल सी कोर्स का जो सिलेबस है इसकी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, इसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, तो आप वहां पर जाकर इसका सिलेबस डिटेल में दे सकते हैं, देख सकते हैं। इसके अलावा आप नाइलिट की वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ भी आपको इसके लिए सिलेबस मिल जाएगा। इसके बाद सवाल उठता है कि ट्रिपल सी कोर्स तो हम ऑनलाइन रजिस्टर करके कर लेंगे, लेकिन इसका जो एग्ज़ाम होता है ट्रिपल सी एग्ज़ाम वो कैसे होगा? तो ट्रिपल सी एग्ज़ाम भी सभी ऑनलाइन एग्ज़ाम की तरह ही होता है। इसमें एग्ज़ाम में जब आप जाएंगे तो एक एडमिट कार्ड आपको दिया जाएगा और आपको एक कंप्यूटर सिस्टम मिलेगा। इसमें आपको ऑनलाइन क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसमें कुल हंड्रेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपको कुल हंड्रेड में से पचास क्वेश्चन के आंसर सही करने पड़ते हैं, तभी आपको ये सर्टिफिकेट मिलता है, यानी कि आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाने पड़ते हैं। और इन्हीं नंबर के आधार पर आपको जो है जो सर्टिफिकेट मिलता है ये ट्रिपल सी का, उसमें आपको ग्रेडिंग दी जाती है। बात है कि what are the advantage of doing a triple C course. तो सबसे पहले तो ट्रिपल सी कोर्स का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आजकल सभी सरकारी व नौ, सरकारी नौकरी और प्राइवेट कंपनी में कंप्यूटर डिप्लो डिप्लोमा की जो है मांग की जाती है, तो इसके लिए आप ट्रिपल सी डिप्लो डिप्लोमा का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सबसे बड़ा इसका एडवांटेज है। और अब तो ये कई राज्यों में भी हो गया है, साथ ही साथ उत्तराखंड में भी इसको अनिवार्य कर दिया है कई सारे गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए। तो दोस्तों ये था ट्रिपल सी कोर्स से जुड़ा हुआ सभी डाउट, जिसमें कि हमने जाना एग्जामिनेशन फ़ी, क्वालिफिकेशन पैटर्न क्या है इसका, बेनिफिट्स क्या है इसके, कैसे करें, सिलेबस क्या है, ये सब चीज़ें जानी इसमें हमने। फिर भी आपको कोई डाउट है इसमें तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में इसके लिए कमेंट कर दें, मैं आपके डाउट को क्लियर कर दूंगा। और दोस्तों इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।